अभी हम ना आगे तो अभी हम ना आगे जाई रहते तो रास्ते में एक नाल development गोज़िए सब्सक्राइब करें वह जए टो फाइनली अब हम पॉछ चुके है और यह है माता काली माता का मंदिर और अब पहुंच गया है वाहां पे अप्लिक तकाइड है यहां कि जो रास्ता गया है यहां पे चोटे चोटे-चोटे रास्ते वह बैशनो मंदिर का पहाड़ उसके जश्ट सामने यह मंदिर है जो कि हम कल गए थे वहां पे माता के मंदिर पे ना तो वहां से हमने सोचा था कि इस मंदिर पर आएगे हम रास्ता जूड़ रहे थे बट अभी हम दूसरे मंदिर पर जा रहे थे बावाश्चिप खोडी की अधर के द्रैक पर हमें यह दिखाए दिया तो एक किलो मीट्रों का लगवग रास्ते से तो हम उपर की तरफ आगे हैं माता काली का मंदिर और यहां से विज्ट दिखाए देते ना आस पास के बिलकुल एक नमबर के विज्ट दिखाए दे बिलकुल मस्त और साथ में और मंदिर आप देख सकते हैं और यह बैग बैग सब्सक्राइब यहां पर फोटों को खीच रहे थे और यहां से पूरे चारों तरफ को एक नमबर का दिखाए देता बट मंदिर बहुत मंदिर लोकेशन मंदिर की जो है न एक नमबर की है और यहां पर दो बच्चे दिख विडिके देविर वागेव फूर दर यहां बहुत दो के ऊन्हों मंदिर खुला है दो क्टल Supreme Girls को थे दो फूरे चालो हमसें क्पाई पते चाहने को यहां पैज़ने डाया कट्चे मिलेहें का मंदिर को फ्ılarन करने के लिए तो हम बाहर वहार वेटे हम पीटे हैं जै पैसम यहां पर पता चला मंदिर खुला है चलते हैं अब यह था कर दो बच्चे मिले इनों ने बताया कि हमें मंदिर खुला हुआ है अब भागे का अब ने सोचा मंदिर बंद है कि आपकी ने चाहिए है तर्शन करो माताक के जैने माता दी तो अभी हम ना मंदिर पर आयते और यहां पर बच्चे में लेते इन उने टीका लगा है मंदी पर आते बूबने बच्चे कुब सुरत और यह है काली माता को मंदिर और यहां से ना मंदिर नंबर का दिखाई ता बहुत बड़ी है मंदिर और आस-पास की लोकेशन जब आप दिखो गए ना तब आपको पता चलेगा कितनी खूबसुरत सी लोकेशन है आस-पास की और कितना खूबसुरत मंदिर बाकी की लगाते च्छोटी सी परिकिर्पा मंदिर की जैम आता दी ल्फसे लुख अच्छा बटिर बेशनमाता को मंदिर यह आप अब अब आगया च्छुह अब आगे लिए मंदिर के आप लोग हो दोने दर्शन की मंदिर के खूब शुरुत से लिए कि युक्स ऑंब दोकि दो कह पाईनली ना बढ़े re कर लिए दर्शन करने के बाद यह मंदिर है और हमने दर्शन कर चुके अब चलते हैं आगे की और और इस वीडियो को यहीं पर करते हैं और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें